सबसे बड़ा पोर्टल आ रहा है वो है 11 नौंबर और ऐसे दिन पे आप बहुत सारी इच्छाओं को मैनिफेस्ट कर सकते हैं अगर आप दिल से मैनिफेस्ट करते हैं अपनी इच्छाओं को तो वो ज़रू से पूरी होती है और यूनिवर्स भी अपना साथ देते हैं तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए किस तरीके से आपको मैनिफेस्ट करना चाहिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ तो बने रहीएगा मेरे साथ सब्सक्राइब कीजिए इंदुजी के रेमेडीज चैनल को और बेल आइकन प्रेस कीजिए रेगुलर लाइब रेमेडीज के लिए नमस्कार मैं दुआ हुजा आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे इस चैनल इंदुजी के रेमेडीज पे तो सबसे पहले आपको बता दू जो पोर्टल आ रहा है वो आ रहा है ग्यारा नॉमबर को वैसे तो आपको लग रहा होगा कि 11-11 यानि कि जो 11 तारीक है और नॉमबर 11 लेकिन आप क्या जानते इस दिन ट्रिपल ग्यारा है यानि कि यह बहुत ही बड़ा दिन है कैसे 11-11 प्लस 2023 को अगर आ प्लस करते हैं तो भी वो 11 आता है यानि कि 11-11 चे बार वन आ रहा है यानि कि यह बहुत ही बड़ा दिन है और एक नंबर जो होता है वो रिलेट करता है सूरिय से और ऐसे में 6 बार एक आ जाए 6 नंबर हो जाए तो वो हो गया शुक्र यानि कि वीनस का बहुत ही ज़्यादा अगर आप कोई भी लगश्यरी को भी मैनिफेस्ट करते हैं आप मानलो कि अपना घर बनाना चाहते हैं आप गाड़ी लेना चाहते हैं ऐसे में ये दिन बहुत ही बड़ा है और इसको कैसे करना है वो आज में आपको टेक्नीक बताने जारी हूँ लेकिन इसको पूरे दिल क के साथ विश्वास के साथ आपको करना होगा कुछ चीजों को आपको यहां पर फॉलू भी करना होगा क्योंकि अगर आप उन बातों को फॉलू नहीं करेंगे तो आपको मैनिफेस्टेशन पूरा नहीं होगा मैनिफेस्ट आपको वो चीजे करनी है जो वाकली में आपकी आत्मा अंदसे चाहती है, देखे एक होती हमारी इच्छाएं, इच्छाओं का क्या है? आज एक इच्छा खत्म होगे तो दूसरी इच्छा कल को आकर आजाएगी, तो आपकी मेन मुदधा, आपको लाइफ में क्या चाहिए, जिससे आपकी अंदसे आत्मा खूश होगी, वो आपको चीजों के बारे मैं manifest करना चाहिए और आपको वो कैसे पता चलेगा आपको शांती से एक जगा पर बैठ जाना है और एक कागस पर आपको जो भी आपकी desires है वो आपको लिखते चले जाना है मुझे ये चाहिए, मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए अब आप उसमें से सोचिए कि इसमें से कौन सी टेंपररी है कौन सी चीज है जो मुझे टेंपररी खुशी देगी लेकिन कौन सी ऐसी इसमें से चीज है जो मुझे बहुत लंबे अर्से तक खुशी देगी और ऐसे मैं आपको दिमाग से नहीं सोचना आपको अपने दिल से सोचना है, जो आपके दिल से पहली आवाज आए, उस चीज को आपको manifest करना है, वैसे maximum आप यहाँ पे तीन कोई भी बातों के लिए manifest कर सकते हैं, आप अपने लिए भी कर सकते हैं, अपने परिवार के किसी सदस्य के लिए भी कर सकते हैं, अब ऐसे में आपको करना क्या है वो तो मैं आपको बताओंगे लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दू कि यहां पे आपके पास एक महीने का टाइम होगा उस एक महीने में आप कभी भी कर सकते हैं 11 November से लेके 11 December तक इस एक महीने में आप इसको कर सकते हैं लेकिन यहां पे मेरा सुझाव यह रहेगा कि 11 तारीक से आप इसको शुरू करें यानि 11 नॉम्बर से आपको शुरू करना है और 11 दिन तक आप इस उपाय को करेंगे हाडली आपको पांच मिनिट भी नहीं लगेंगा पूरे दिन में कभी भी करना है या रात को भी आप इसको कर सकते हैं बहुत ही आसान है जो मैं आपको बताने जाली हूँ ठीक है 11 नॉम्बर नहीं कर पाये इनके सब दिवाली में बिजी हैं तो फिर कभी भी 11 नॉम्बर के बात कीजिएगा लेकिन जभी भी करें आप 11 दिन तक इसको कंटिन्यू करें और वह 11 डिसेंबर से पहले यानि कि आपका यह 11 दिन हो जाने चाहिए इस तरीके से आपको करना है और यह जो मैं आपको बताने जाली है उसको आप पीरेज में भी कर सकते हैं अब आपको करना क जल्दी मैनिफेस्ट करने के लिए नहीं मिल पाता तो फिर लास्ट में ब्लू पैन का इस्तेमाल कर सकते हैं कोई भी आपकी इच्छा आप लेंगे पहले तो आपको क्या करना है आपको क्या क्या चाहिए वह आपने लिख लिया अब उसमें से आप टिक माक कर लीजिए आपको सबसे पहले चाहिए वह वन टू थरी इस तरीके से करें अब जब वह मार्किंग हो जाए फिर वह जो आपने डैरी या पेपर या बुक जो भी लिया है उसमें आप सबसे पहला जो इंपोर्टेंट है वह आप लिखेंगे लेकिन अब आप अलग तरीके से है मान लो कि आप चाहते हो प्रोपटी अपना घर बनाना चाहते हो तो मेरा घर बन चुका है मैं बहुत खुश हो आप अपनी भाशा में इसको लिखेंगे जैसे आपके दिल से है यानि कि वो चीज हो चुकी है प्रेजन टेंस में आप उसको इंजॉय कर रहे है इस तरीके से अपको लिखना अब जो भी आपने विश अपनी लिखी से हो जो भी आपने मैनिफेस्ट किया उसको आप 10वा लिखेंगे अब मानलो कि आपकी दूसरी कोई विश है तीसरी कोई विश है तो आप तीनों को 112 मतला हर एक विश को आपको 11। historically वN techniques फिर नेक्स देन आप उसको रिपीट करेंगे, उसी सेंटेंस को आप लिखते चले जाएंगे, ऐसा आप कंटिन्यू 11 दिन तक करेंगे, और जब भी आपका लिखके हो जाए, तो जो भी आप कागज और डायरी जो भी लिख रहे हैं, उस डायरी को या किताब को आप घर के प आपको पता कि यहां से सूरज उखता है, तो आपकी जो पीठ होगी, वहां पर पच्चे मुगवां से सूरज ढलेगा, जहां से सूरज ढलता है, उस डिरेक्शन में आप इसको कहीं पर भी कोई भी कमरे के वैस डिरेक्शन में रखेंगे, जब आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी, बाद में उस कागस को यह बुक को आप चाहें तो मिट्टी में दबा सकते हैं या पानी में परवान कर सकते हैं उतने पेजी साप निकाल के, लेकिन तब तक आप उसको संभाल के जरू से रखेंगा, अगर आप उसको नहीं डिस्पोस आफ करना चाहते तो उसको पर्मनेंट भी आप रख सकते हैं ताकि यादगीरे रहे कि मैंने इसको इस तरीके से रिखा तो और यह मेरी इच्छा पूरी होगी और मैं चाहूंगी कि जब आपकी इच्छा पूरी हो तो इसी वीडियो के नीचे आके मुझे कमेंट करके जरू बताएगा मुझे बहुत जब बता ज़ना जब खुशी होगी लेचाह, यह न पर आपको मैनिफेस्ट कीव करना है? क्यूंकि यह बहुत ही बड़ा दिन माना जाता है, यह बहुत ही बड़ा दिन माना जाता है, क्यूंकि अगर आज के दिन आप ऐसा करती है तो इच्छा है है कि वहोटत जल्दी इसका मतलब ये है कि angels आपके साथ है तो उस message को आप समझने की कोशिश करें यानि कि अब आपको hard work करने के जरूत है आपका समय आ चुका है आपकी किस्पत खुलेगी तो जो भी आप कारिया कर रहे हैं उसमें आपको 100% देना है अब मैं आपको और एक यहां पर remedy देने जा लिए हूँ जो की बहुत ही सूपबली काम करेगी और इस दिन आप जरू से कीज़ेगा क्योंके देखिए दिवाली के देना है और इस दिन आप wealth के लिए अगर ये remedy करते हैं खास तौर पर 11 नाउंबर को तो ये बहुत अच्छे से काम करेगा अगर आपने इसको 11 बच के 11 मिनिट पर कर लिया तो सोने पर सुहागा जैसा काम यानि कि सुभे के 11 बच के 11 मिनिट या रात के 11 बच के 11 मिनिट पर आप कर सकते हैं नहीं तो पूरे दिन में कभी भी किजिएगा बहुत ही इजी रेमिडिया आप इसको एक दिन पहले रेडी कर सकते हैं आपको करना क्या है एक प्लेन कागज लेना एक प्लेन ऐसे कागज ले लिजे और उस पे आप लिखिए 6 x 1 यानि कि 1 1 1 1 1 1 1 1 एक ही लाइंग में आप इसको लिख लेंगे और आप इसको लिखेंगे रेड कलर की पैंसे या ग्रीन कलर की पैंसे या स्केच पैंसे ग्रीन कलर की पैंसे लिखेंगे तो बहुत ही शुब रहेगा नहीं तो आप रेड कलर का यहां पर इस्तिमाल कर स आपको क्या करने कोई भी रेने है वो अलग अलग भी हो सकते है वो एक ही करनसी के भी हो सकते है माना लो कि आपने 500 के ज़ए चुट लिए तो तो इसके बीच में इस काघस को आप लेटा दिंगे यानि कि सैंडविच की तरह बना देंगे, वो कागस बीच में आ जाएगा, एक नोट आपने रखा, फिर कागस को आपने रखा, नमबर उपर की तरफ दिखा देगा, फिर दूसरा वापस नोट उपर से रख दीजे, अगर आपके पास गडियां है, मानलो की बंडल है आपके सीधा उपर की तरफ और उसके उपर बंडल से इसको कवर कर लेंगे, फिर उसके उपर चेही तो दूसरे बंडल से आप रख सकते हैं, ठीक है, इसको आप तिजोरी में रखिएगा, ये मैनिफेस्ट करते हुए, कि अब आपकी पैसे की घर में बरकत होती चली जा रही है, पैसे आपके बढ़ते चले जा रहे हैं, इसको आप जरू से विश्वास के साथ कीजेगा, आप मुझे कुछी दिनों में यहां पर कमेंट करके बताएंगे, कि महनत आपने की और उसका फल आपको मिला और आपके पैसे की बरकत होती चली जा रही है, क्योंकि अगर आप मह जरू से कीजेगा, इस रेमेडी को आप जरू से कीजेगा, आप यह उमीद करते कि सिव उपाय करने से काम होगा नहीं, आपको महनत भी करनी है, ठीक है, और लास्ट में आपको थैंक्यू जरू से बोलना है, दोनों जो भी मैंने आपको रेमेडी बताई पहले बाले में भ अभी आपको SUPPOOZ bundle के पीच में आप रख रहें तो bundle आप चाहें तो वो चेंज कर सकते हैं, माल लो कि आपको bundle कभी वो इस्तेमाल करना है, NotE, कोई बात नि आप उसको इस्तेमाल करना है, कोई आप उसको Senine Linvestre तो इस तरिके से आप उसको रख पाएं तो इस वीडियो को आप ज़्या चेर कीजिएगा क्योंकि आपकी वीडियो शेयर करने से और भी बहुत लोगों की मदद हो पाएगी और इसी के साहँ साहँ आपके साहँ नाउंस करने जा रही है पोस्ट के जरी इसको अनाउंस कर दिया लिकें फिर भी यहां पर बता रही हूं कि हमारी वरक्शॉप अगली वरक्शॉप आरी जो कि पेड वरक्शॉप है और वो है दिवाली वरक्शॉप यानि कि दिवाली में ऐसे कौन सी रेमिडी आप करें जिससे कि धन को आप जीवन म अब भी नहीं करना चाहिए लाइव जुम पे होगा तो आप मुझसे परस्नली वहां पे खुद मिल सकते हैं खुद परस्नली मैं यह वरक्शॉप लेने जा रही हूं और इसकी डीटेल से अगर आप जानना चाहते हैं तो नीचे वाट्सअप नमबरें डिस्क्रिप्शन म वहां पे आप हमें वाट्सप कर सकते हैं डीटेल्स आपको सारी मिल जाएगी तो चली हम मिलेंगे अगले एपिसोड में अगली नहीं जानकारी के साथ तब तक आप मसत रहें खुश रहें और अपना पूरा ध्यान रखे हो जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना बि कर दो